अंटी अंटी मुझे दो रोटी दो ना महुत भूख लगी है आरे वाँ रोटी फ्री में का मिलती है जरह मुझे भी तो बता मैं भी तेरे साथ चलती हूँ अंटी मैं आपके अगर हाँ जोडती हूँ मुझे दो रोटी दे दो मुझे बहुत जोर की भूख लगी है हाँ जोडने से रोटिया नहीं मिलती अगर रोटि खानी है न तो पहले कुछ काम करना होगा बोलो मंजूर है हाँ अंटी मुझे मंजूर है लेकिन काम करने के बाद आप मुझे दो रोटि दोगे न हाँ हाँ क्यों नहीं मैं तुझे दो रोटि नहीं बलकि पूरी चार रोटी दूंगी और साथ में सबजी भी. हूँ, अंटी आप सच क्या रही हो ना, आप दो रोटी में चार रोटी दोगी, साथ में सबजी भी? हाँ, हाँ, मैं सच बोल रही हूँ, चल आप जल्दी से काम पे लग जा. क्या करने हैं अंटी काम? वो देख, वो जो सामने बर्तन है ना, जल्दी से इनने साथ कर दे. अब ही कर देती हूँ, अंटी. ये लो, अंटी, मैंने सारे बर्तन दो दिये. अब आप जल्दी से मुझे दो रोटी दे दो, बहुत जोर की भूख लेगी है. ठीक है, ठीक है, रोटी को मैं तुझे दे दूँगी. बस एक छोटा सा काम हो रहा है, तू वो कर दे. बोलो, अंटी, क्या काम है? वो देख, वो जो सामने जाडू रखी है ना, उसे उठा और पोरे धर को साथ कर दे. फिर मैं तुझे गर्मा गर्म रोटी पका के दूँगी. हाँ अंटी, अब भी कर देती हो. उसके बाद आप मुझे दो रोटी दोगी ना? हाँ, हाँ, जाजा, पहले काम कर. अंटी, मैंने जाडू लगा दी, अब तो आप मुझे दो रोटी दो ना, बहुँ जोर की भूख लगी है. हाँ, हाँ, क्यो नहीं, तु इधर बैठ और मैं तेरे लिए गर्मा गर्म रोटी बना के ले के आती हूँ. ए बगवान, तेरा लाख लाख शुकर हो, दस घरों के जाने के बाद मैं रोटी मिली है. ए, रुख, इधर आप, बोलिए अंटी, कुछ और काम भी रह गया क्या? नहीं, तु मुझे सबसे पहले ये बता, तु तो मुझे कह रही थी, कि तुझे तो बहुत जोर की भूख लगी है, और अब तु ये रोटीय क्यों नहीं खा रही है? पहले बता मुझे. अंटी, ये मैं अपनी मा के लिए लेके जा रही हूँ, जो बहुत बिमार है, और उन्होंने तीन दिन से कुछ भी नहीं खाया. और तु ने कुछ खाया है क्या? नहीं अंटी मैंने भी तीन दिन से कुछ नहीं खाया क्योंकि हमारे गर पर कुछ खाने के लिए नहीं है भूख तो तुझे भी लगी है ना तो फिर ये रोटी तुई खा ले नहीं अंटी ये मैं अमनी मा को ही खिलाऊंगी जब मा खुद भुखी रहकर मुझे रोटी खिलाती थी तो अम मैं नहीं खिला सकती वारी मेरी लाडो लोग तो ऐसे ही बेटियों को कोक में मरवा देते हैं पर उन्हें नहीं मालूम की बेटियां तो अनमोल रतन होती है गुडिया तो मुझे एक बात बता तेरे पापा कोई काम दंदा नहीं करते क्या नहीं अंटी मेरा पापा तो एक मेने पहले एक्सिडंट में मारे गई थे और मेरी दादी ने मुझको और मेरी मम्मी को गर से बार निकाल दिया गर में जितने भी पैसे थे वो मम्मी की जिवाई पर लग गे और गर में खाने को एक दाना भी नहीं है गुडिया तु चिंता मत कर सब ठीक हो जाएगा भगवान के गर में देर है पर अंधेर नहीं ठीक है एक काम पर तु ये रोटी खा ले और तेरी मा के लिए मैं गरमा गरम रोटी और खिचिडी बना लूँगी और फिर हम दोनों मिलकर तेरे घर चलेंगे और मैं तेरी मा को एक अच्छे डॉक्टर को भी दिखाऊँगी क्या आप सच कहा रियो अंटी मेरी मा ठीक हो जाएगी जिस मा की तेरी जैसी बेटी हो भला उस मा को कभी कुछ हो सकता है आज मैं तुझे अपने हाथों से खाना खिलाऊंगी पता नहीं लोग बेटियों को बहुत समझ के कोक में क्यों मरवा देते हैं बेटियां तो अनमोल रतन होती हैं